इस देश में 1 जनवरी 2020 तक लबबग 83% प्रोफेसर, 82.82 शिडूल काश्ट के प्रोफेसर की पोश्ट वेकेंट है यानि खाली है 93.98% शिडूल ट्राइब की पोश्ट प्रोफेसर की खाली है 96.65% प्रोफेसर की पोश्ट OBC की खाली है भले उनकी टिगरिया फेक हो लेकिन वो साजिश करने में माहिर है एसलिए जितने खाली पर थे उन्हें खतम करने की पॉलिसी बना दी और उसका नाम दिया नई सिक्षा नेती 2020 और उत्तर प्रदेश का मुक्यमंत्री आज पूरे देश में वहां पर उत्तर प्रदेश में नारा लगा रहा है कि राम मंदिर बन रहा है कि इसकिल हुनर्मंद जो लोग है उनके बच्चे वही करें तो ये बताईए तिहार जेल और तड़ी पार रहने वाले का बच्चा बी सी सी आई का चेर्मेन कैसे बन गया भाई मत्यप्रदेश का मुक्य मंत्री अपने बच्चे को विदेश की डिगरी दिलवा करके खुले हम ट्वीट करेगा हम मानते हैं कि त्रशूल अर्तलवार बाटा जा रहा है उन्हें पैसा दिया जा रहा है कि जाओ मस्जित के नीचे कहो मंदिर है जाओ कहो कि यह द्यवाले बनेगा कि बिना डरे इस बात के लिए सच बोला जाए कि आपकी नोकरी रहेगी या जाएगी आप कल को प्रोफिसर बचेंगे या नहीं बचेंगे इससे ज़दा बड़ी बात यह कि कल को भारत का समधान बचेगा या नहीं बचेगा आम आवाम के खिलाफ नेतियां बनाई जा रहे हो उस दोर में जागरुक नागरिकों के जम्मेदारी है कि वो समानांतर संसद लगाए इसलिए इस चातर संसद में आये हुए सभी क्रांतिकारी साथियों को मेरा जै भीम, जै मंडल इंकलाब जंदाबाद है जूट के दोर में, त्रिशूल और तलवार के दोर में, हम कलम और किताब बचाने की लड़ाई के लिए यहाई कट्टे हुए हैं जिस दोर में संविधान के खिलाफ हर काम संविधानिक तरीके से करने का दावा किया जा रहा हो जूट को इतनी बार बोला जा रहा हो कि सच लगने लगे उस दोर में जरूरत इस बात की है कि वक्त के सच को इतनी बुलंदी से बोला जाए कि या तो वो सच इस देश के आम आवाम को समझ में आ जाए या हुक्मरानों को समझ में आए कि वो जेल भीजना शुरू करें इसलिए जेल भीजना हमारे लिए तमगा है प्रोफसर रतनलाल बैटे हुए जेल से लोट कर आए है और जो यहां नहीं लोट के आप आए मैं वैसे प्रोफसर हैनी बाबू और प्रोफसर आनल तिल तुमडे को याद करते हूँ अपनी बास शुरू कर रहा हूँ उमर खालिक और कोर्ट ये कहता है आज भी कि उमर के भाशण में कोई भी ऐसी बात नहीं है जिसे आतंगवादी बात कही जा सके फिर भी वो जेल में होंगे प्रोफसर हैनी बाबू ने तो कोई पोश्ट भी नहीं लिखी थी प्रोफसर रतनलाल ने कोट किया अपनी बात लेकिन प्रोफसर रवी कांत्र लखनोव विश्व द्याले में तो किदाब कोट किया था उनके उपर केमपस में घुस करके गोली मारो जूता मारो का नारा लगाया गया जिन लोगों ने प्रोफसर पर हमला किया वो बाईजग बरी है और प्रोफसर सच बोलने के जुर में FIR जेल रहे है हम उस दौर में खड़े है केमपसों पर हमला हो रहा है जेनियों को इतना बदनाम किया गया और प्रदान मंत्री तारीफ कर रहे हैं ट्विट कर रहे हैं कि जो फेल हो गए UPSC में उनके साथ हमारी सिंपथी है जो पास हो गए उनको बधाई दे रहा हूँ और उसी जेनियों से पड़ी होई गितानजली श्री जब अंतर राष्टे बुकरपुर असकार पाती है तो कोई भी ट्विट उनका नहीं आता है और उससे भी ज़्यादा विरुदाभास इस बात का कि UPSC क्रैक करने वालों को बधाई देने वाला प्रधान मंतरी लेटर लिंटर लाकर के बिना परिच्छा दिये कुछ लोगों को जॉइंट सेकर्टरी बना रहा है ऐसे विरुदाभास के दौर में हम खड़े है एसलिए सबसे पहले मैं एनिपे पर बहुत सारी बाते होई आंकडों के साथ बोलने पर भी अगर जेल हो रही है तो फिर बचेगा क्या किस तर्क से बोला जाएगा फिर मैं मैं आंकडों की बात करूँगा मैंने अपने नाम से ITI लगाई एक जनवरी 2020 तक के आंकडे निकाले देश भर के 45 केंद्रे विश्विद्यालियों में कितने प्रोफेसर्स हैं एसिस्टेंट, एसोसियेट और प्रोफेसर की रेंक पर कितने सैंक्शन पोश्ट है, कितने वैकेंट है तो मेरे सामने जो आकडे आये, मैंने उसका कंक्लूजन निकाला तो इस देश में एक जनवरी 2020 तक लगबग 83% प्रोफेसर, 82.82 शिडूल काश्ट के प्रोफेसर की पोश्ट वैकेंट है, यानि खाली है 93.98% शिडूल ट्राइब की पोश्ट प्रोफेसर की खाली है 96.65% प्रोफेसर की पोश्ट OBC की खाली है 85.71% पोश्ट PWD यानि विशेश रूप से सक्षम लोगों की पोश्ट खाली है असोसे एक प्रोफेसर में जाएंगे तो लगबग 95.95% ये रिजर्व के टिगरी की सीटे खाली है असेश्टेंट प्रोफेसर में थोड़ी बहुत भरतियां हो पाएं ये RTI हमने लगाई और हम कहां ये मान करने वाले थे कि जतने खाली पद हैं कम से कम उनको तो भरो जो सैंक्शन पोश्ट होती है और हर बार के बजट में उनका बजट एलोकेशन होता है वो लोग न रहेगा बास न बजेगी बासुरी न बचेंगे ये खाली पद और न आप इन पन्युक्ती की बात करेंगे और ये बात मैं बोल रहा हूँ मतलब जो आज भी दिल्ले वश्व दैल्ले में ठेके पर प्रोफेसर हूँ एड़ाब टीचर दैश बर के लोग समझते हैं कि दिल्ले विश्व दैल्ले में प्रोफेसर है और मुझे पता है कि जितना बोल रहे हैं उसका खामे आजा क्या भुगतना पड़ेगा जब प्रोफेसर छोड़िये वाइस चांसिलर और प्रिंसिपल जंडे वालान से तय हो रहे हो वो हमारे आपको देख करके जब कुलपती ही विचारधारा देख कर बनाए जा रहे हैं तो नियुक्तियां की साधार पर होंगी इसके बारे में और कुछ कहने की जरूवत थे लेकिन जब हम बात करेंगे भगत सिंग और अंबेटकर की जब हम बात करेंगे सिक्षा की जब हम बात करेंगे संविधान की तो मुझे लगता है इन सब का तकाज़ा ये है कि बिना डरे इस बात के लिए सच बोला जाए कि आपकी नोकरी रहेगी या जाएगी आप कल को प्रोफिसर बचेंगे या नहीं बचेंगे इससे जबह बड़ी बात ये कि कल को भारत का संविधान बचेगा या नहीं बचेगा हम तो परलिक करके यहां तक आगे तीन सो रुपया फीस थी इलहाबाद विश्विद्याले की पाँच जार रुपया में पूरी पीच्डी कर देले विश्विद्याले से तब जाकर के हम यहां खड़े हो गया और बारा साल से एड होक प्रोफिसर ठेके पर प्रोफिसर बने है मैं जानता हूँ कि अगर हम आज यह नहीं बोले तो कल कुरे न तो यह 300 रुपय फीस किसे विश्व देले की होगी और न हमारे जैसा कोई व्यक्ति गाओं के खेत खलियान से निकल कर मजदूरी और किसानी करने के बाद आकर किसे विश्व देले में न तो रिसर्च कर सकता है न प्रोफिसर बन सकता है इसका दस्तावेश का नाम है नई सिक्षानीति इसलिए हमें बोलना पड़ेगा इस सिक्षानीति ने क्या पैं किया है New Education Policy नहीं है यह No Education for People No Education for Poor यह इसका नाम है इसलिए हमें इसको नई सिक्षानीति नहीं कह रहा हूँ किस बात के सिक्षा सिक्षा का मतलब क्या धेर सारी बातें पूर के वक्ताओं ने बहुत सारी कही है इन्होंने कहा कि हम बोर्ड एक्जाम के दबाव को कम करेंगे हम ग्रेड़ सिस्टम लाएंगे और स्कूल का जो पूरा पैटर्न था सेकेंडरी, मेडल, प्रिपेटरी और फांडेशन की नाम पर बदलेंगे आंगनबाडी के लोगों और प्रैमरी स्कूल के सिक्षकों के दबाव को कम करेंगे मैं जिस उत्तर प्रदेश से आता हूँ वहां उत्तर प्रदेश में आजकल बहुत खुदाई हो रही है उसी खुदाई से निकली गई चीज को पढ़ने के लिए प्रोफसर रतलाल जेल में गए और कॉर्ट ने ये कहा कि रहे भई तैही नहीं है कि वो है क्या और तुम उसके नाम पर जेल में बेज रहा हो उस प्रदेश में सच्चा के हाल ये है कि एक नई पॉलिसी बनाई गई एक तो प्राइमरी स्कूल के माश्टर को समय पर सेलरी नहीं दे जाईगी और उत्तर प्रदेश में प्राइमरी स्कूल का माश्टर पढ़ाए न इस बात को सुनिश्चित करने के लिए इतना काम उसके उपर दे दिया गया है कोई गणना करानिये तो कराओ वेक्सिन लगानिये तो लगाओ कोई काम सरकारी आदेश आया गाउं गाउं जाओ पढ़ाने के इतर सारे काम करेंगे और उनका एक फर्मान बहत खतरनाक है कि जिस स्कूल में विद्यार्थी कम हो गए वहाँ से टीचर सर्प्लस हो गए जादा हो गए तो दूसरे विद्याले में उसी स्कूल के टीचर को भेज दिया जाएगा यानि नई सिक्षों को की भरती नई होगी फिर भी भरते हुए पिछले कारकाल में 79,000 सिक्षों की भरती राश्टे पेच्छडवर गायोग ने कहा कि उसमें अरक्षड को खत्म करके भरती की गई है 27% अरक्षड की पजाए 3.8% अरक्षड OBC को मिला बहुत दिन तक सरकार उसको टालती रही बाद में जब माल लेया कि हाँ गलती हुई हमसे फिर भी उनके उपर कोई मुकदमा नहीं है और हर्याणा के मुक्यमंत्री ओम प्रकाश शोटाला ऐसे इस सिक्षा घोटाले में आज भी जेल में है और उत्तपरदेश का मुक्यमंत्री आज पूरे देश में वहाँ पर उत्तपरदेश में नारा लगा रहा है कि राम मंदिर बन रहा है तो काशी और मतुरा भी जाग रहे हैं वो उक्सार आए कि मंदिरों मस्जित की सियासत चलती रहे इसलिए मैं ऐसी सिख्षा नीत के आलोचना कर रहा हूँ त्रिभाशा फार्मूला की बात की गई अरे त्रिभाशा फार्मूला कहां से लागू होगा जब उनके भाशा सीखने की जो पूरी क्राइटेरिया उसको कम कर दिया कोडिंग सिस्टम किया क्रास करिकुलर एक्टिवटी मल्टी स्ट्रीम पढ़ाई होगी यानि एक स्ट्रीम नहीं पढ़ने जरूवत है आपको कई तरह की कलाकारिया सिखाई जाएंगी मुझे याद आता है जब पूरी दुनिया कोविट से लड़ रही थी हमारे देश में तीन कानून लाए गयते तीन कृशक सुधार कानून तीन श्वमिक सुधार कानून और नई सिक्षा नेती श्वमिकों के टेर्ड यूनियन बरबात कर दिये गए इसलिए वो भी कानून पास हो गया नई सिक्षा नेती में सिख्षक संगतन और तमाम छात्रों को कमजोर कर दिया गया इसलिए रही भी कमजोर है लेकिन किसान समझ गए कि वो तीनों कानून उनके सुधार के नहीं है वो उनके फसलों और नसलों को बेचने वाले कानून है इसलिए उन्होंने सड़क पर भंगामा किया और तीनों कानून वापस हुए मुझे लगता है कि नई सिक्षा नहीं थी इसलिए वापस हो जानी चाहिए क्योंकि वो आपके फसलों नसलों के साथ आपके बच्चों के भविश को खत्म करने वाली है मैं एक आकड़ा पेश करके जो कि वक्त नहीं है मैं अपनी बात खत्म करूंगा वो आकड़ा ये है कि जिस दोर में नए नए स्कूल कॉलेज और डिगरी कॉलेज खोले जाने चाहिए थे उस दोर में मंदर और मस्जित के नाम पर लड़ाई हो रही है और देखिये कितने स्कूल और कॉलेज बंद हुए है सिक्षा का बजट कम कर दिया गया जैसे बच्चा पढ़ने जाए हम लोग इलाबाद दिल्ली पढ़ते थे तो घर वालों से कहते थे इतना खर्चा दे दीजिए खर्चा बढ़ गया तो घर वाले उतना खर्चा थोड़ा कम करके देते थे लेकिन हमारे देश में एक ऐसा प्रधान मंत्री बैटा हुआ है जो कह रहा है कि मुल्टिपल डिसिप्लिनरी कोर्स चलाएंगे मुल्टिपल चॉइस कर सिस्टम देंगे आप विरेश तक पढ़ने जाएंगे आपको चॉइस बेस्ट कड़िस सिस्टम है और पैसा तो कहें पैसा कुछ नहीं है जितना पैसा उससे भी कम कर देंगे ये च्छाएं आस्मान पर चुएंगी और उन्हें पूरा करने का कोई इंतजाम नहीं हो बजट एलोकेशन नहीं किया गया बजट कम कर दिया गया है इसलिए ताकि स्कूल और कॉलेज नहीं खोले जाएं और वो जो पूरा बोर्ड आफ गवर्नर्स का मामला है एजुकेशन के लिए लोन का सिस्टम है कि लोन लीजिए और पढ़ाई करिए मैं उस आकड़े का निछोड बता रहा हूँ 2019 तक टेक्निकल रिसर्च इंस्टिट्यूट ने आकड़े दिया लगबख 17,000 टेक्निकल कोर्सेश के इस इंस्टिट्यूशन बंद किये जा चुके हैं और हर राज में स्कूल और कॉलेज बंद किये जा रहा है अब ये बंद हो जाएगा और प्रधान मंत्री ने ये बात भी बोली थी आखरी बात बोलके अपनी बात खतम करूँगा जब इस नई सिच्छा नीति को प्रेस कॉन्फरेंस के जरिए कोवीड में वो इंप्लिमेंट कर रहे थे तो उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस में बोला हम स्किल डेवलप करना चाहते है कुमार का बच्चा कुमार बरे लुहार का बच्चा लुहार बने यही बात तो पूरा इस हजारों साल से सिच्टम में बनी आ रही थी कि यह स्किल हुनरमंद जो लोग है उनके बच्चे वही करे तो यह बताईए तिहार जेल और तड़ी पार रहने वाले का बच्चा बीसीजियाई का चेर्मेन कैसे बन गया बई यह भी बात तो हमसे पूछनी होगी आप अपने बच्चे को बीसीजियाई का चेर्मेन बनाओगे मद्ध प्रदेश का मुक्यमंत्री अपने बच्चे को विदेश की डिगरी दिलवा करके खुले हम ट्वीट करेगा पेचला जो सिक्षा मंत्री था वो प्रेस को इंफरेंस करके कहेगा कि आप वेदों में खोजो विग्यान कहा है आपको नए विग्यान की जरुवत नहीं है तो गाई गोबर गोव्मत में विग्यान इसलिए खोजवाया जा रहा है ताकि आपके बच्चे जो पढ़ करके उनसे सवाल कर रहे हैं वो न करें और पिड़े दर पिड़े कुमार लुहार बढ़ी नाई मोची मल्ला निशाग इन जातियों के लोग जो पुष्टैनी पेशे में थे वो वापस उझे पुष्टैनी पेशे में चले जाएं वो डॉक्टर, इंजिनियर, वकील, प्रोफसर, जजज न बन पाएं इस दस्तावेच का नाम है नहीं सिक्षानीती इसलिए हम पूरजोर विरोध करते हैं इस सिक्षानीती का हम मानते हैं कि तरशूल अर्टलवार बाटा जा रहा है उन्हें पैसा दिया जा रहा है कि जाओ मस्जित के नीचे कहो मंदिर है जाओ कहो कि यह द्यवाले बनेगा यानि हम तो कह रहें इस देश में वैसे भी देवाले की कमी नहीं थी इस देश में कमी थी ती स्कूल, कॉलेज और विश्रद्याले की हर विश्रद्याले को बंद करके देवाले बनाने वाले लोग इस नई सिक्षानीत को लागू कर रहे हैं हम जानते हैं कि यह बाद लोगों को समझाना कठिन है क्योंकि लोग समझ नहीं पाएंगे क्योंकि इसका असर 20 साल 30 साल बाद दिखेगा जब तक आप इसे समझेंगे तब तक आपको बचाने के लिए कुछ बचेगा नहीं इसलिए मैं इस मंच के आयोजगों को और ऐसे भारत को संविधान को बचाने वाले लोग हम इस देश में बाबा साब और भगत सिंद्य सपनों का भारत जो सच्छा की बात करता था जो तिबाद फूले के सपनों का भारत सावित्र भाई फूले के सपनों का भारत जिसमें सब को पढ़ने का हक था उन पढ़ने वाले लो ये मौका नहीं बचा पाए इसलिए इस नीति का विरोत करना बहुत ज़रूरी है जै भीम, जै मंडल, सम्विधान जिंदाबाद, उल्गुलान जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद झाल